Good morning friends, edushala में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सबकी डिमांड थी कि आगामी परीक्षाओं को देखते हुए टेस्ट सीरीज शुरू की जाए, तो हमने दो टेस्ट सीरीज का चुनाव किया है, एक दृष्टि IAS और दूसरा आस्था IAS। इन दोनों टेस्टों की सीरीज हम नियमित तौर पे आपको देना चाहते हैं। उसी कड़ी में यह एक प्रयोगात्मक वीडियो है जिसमें सिर्फ 50 क्वेश्चंस आपको दिए जा रहे हैं। इन 50 क्वेश्चंस में जितने भी पॉसिबल फैक्ट्स हो सकते हैं एक्स्ट्रा, उसको समावेशित किया गया है। चारों ऑप्शंस की डिटेल व्याख्या करने की कोशिश की गई है। उसके बावजूद अगर आपको कुछ कमी लगती है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, उसे हम दूर करके आपके सामने फिर से प्रस्तुत होंगे। आपसे उम्मीद है कि आप नेगेटिव या पॉजिटिव जो भी रिस्पॉन्स होगा हमें देंगे, उसी के साथ हम सुधार करके आगे बढ़ेंगे। चलिए फ्रेंड्स, ये सीरीज मैम को ही लानी थी, लेकिन किसी कारणवश मैम नहीं ला पाई। मुझे आज 50 क्वेश्चन की सीरीज देनी पड़ रही है। उसके बाद ये आगे की सीरीज आपको मैडम ही देंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर वीडियो आप पहली बार देख रहे हो, चैनल पे नए हैं, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें और शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऋग्वेद में बिहार क्षेत्र को संदर्भित करने के लिए प्रयुक्त शब्द था, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, कीकट। और वहां के लोगों को व्रात्य कहा गया है। निम्नलिखित में से किस प्राचीन शासक ने एक राट की उपाधि धारण की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, महापद्म नंद ने। बिंदुसार, बिंदुसार ने हर्यक वंश की स्थापना की थी और यह प्रथम भारतीय शासक था जिसने प्रशासनिक व्यवस्था पे बल दिया था। अशोक के संबंध में देख लें तो इन्होंने देवनाम प्रियदर्शी की उपाधि धारण की थी। शिशुनाग ने शिशुनाग वंश की स्थापना की थी नाग दशक की हत्या करके। साथ ही इन्होंने पाटलिपुत्र से राजधानी को स्थानांतरित करके वैशाली को राजधानी बनाया। अगला देखते हैं, गुप्तकालीन सिक्के बिहार के किस स्थान पर पाए जाते हैं? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, हाजीपुर में। तो गुप्तकालीन सिक्के हाजीपुर से पाए जाते हैं। साथ ही पहले आहत सिक्के जो चांदी की हुआ करते थे वो पटना से मिले हैं। ध्यान रखिएगा, पटना वो पूर्णिया से आहत सिक्के जो कि चांदी के होते थे और प्रथम सिक्के थे वो मिले हैं। और देख लेते हैं इसके बारे में कुछ। ये जो चिरांद है यहां से कुषाणकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं। आगे देखेंगे, अगला है, प्रसिद्ध शासक मेदिनी राय का संबंध किस वंश से है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, चेरो वंश से। अगला है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, धर्मपाल द्वारा। और विक्रमशिला विश्वविद्यालय उच्च शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, साथ ही यह आवासीय विश्वविद्यालय था और बख्तियार खिलजी ने इसको नष्ट कर दिया। धर्मपाल ने इसकी स्थापना भागलपुर में की थी। भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमणकारी निम्नलिखित में से कौन था? तो ये बख्तियार खिलजी था। 1203 ईस्वी में इसने बिहार पर कब्जा कर लिया था और इसने उदंतपुरी विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय और नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया। बलबन के बारे में कुछ देख लें तो बलबन का वास्तविक नाम बहाउद्दीन था। तुर्क ए चहलगामी का इसने विनाश किया, सीरी नामक नगर की स्थापना की और सिजदा एवं बोस प्रथा की शुरुआत की। कुतुबुद्दीन ऐबक यह गुलाम वंश का संस्थापक था। इसने राजधानी लाहौर बनाई और इसे लाख बख्श भी कहा जाता है। इसने कुवत उल इस्लाम मस्जिद तथा ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया था। आगे देखें, गजनी का महमूद या फिर महमूद गजनवी, यह खुरासान का एक शासक था। भारत पर इसने सत्रह बार आक्रमण किया। इसे मूर्ति भंजक कहा जाता है। एक हजार आठ ईस्वी में, एक हजार आठ ईस्वी में नगरकोट के हमला मूर्तिवाद के विरुद्ध महत्वपूर्ण जीत है। और इसका एक और युद्ध 1025 ईस्वी में जो इसका हमला हुआ सोमनाथ मंदिर पर, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट था। ध्यान रखिएगा, 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर और 1008 में नगरकोट पे इसने हमला किया। और मूर्तिवाद के विरुद्ध 1008 ईस्वी में नगरकोट के विरुद्ध हमले को मूर्तिवाद के विरुद्ध महत्वपूर्ण जीत बताई जाती है। आगे देखें, नर्तकी की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति कहां से मिली है? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, मोहनजोदड़ो से। उन्नीस सौ उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की और महास्नानागार, अन्नागार और बुना हुआ कपास का टुकड़ा यहां से प्राप्त हुआ है। ध्यान रखिए, महास्नानागार, अन्नागार और बुना हुआ कपास का टुकड़ा मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। हड़प्पा के बारे में देखें तो 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी ने इसकी खोज की और यह रावी नदी के तट पर है। यहां से सिर के बल खड़ी नग्न स्त्री का चित्र मिलता है और गर्भ से पौधा निकलता हुआ चित्रण यहां प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो सिंध नदी के किनारे है, ध्यान रखिएगा। कालीबंगन के बारे में देखें तो कालीबंगन घग्गर नदी के तट पर है और उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में कालीबंगन की खोज अमलानंद घोष ने की थी और ये राजस्थान में है। यहां से जूते हुए खेत, सरसों के साक्ष्य और शल्य क्रिया का प्रथम उदाहरण मिलता है। आगे देखें, चन्हुदड़ो देख लेते हैं। चन्हुदड़ो देख लें तो चन्हुदड़ो इसकी खोज 1925 ईस्वी में एनजी मजूमदार ने की थी और यह भी सिंधु नदी के तट पर है। और देखें यहां से क्या मिला है तो बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का पदचिन्ह व मनके बनाने के कारखाने यहां से प्राप्त हुए हैं चन्हुदड़ो से। आगे देखें, प्राचीन भारत की प्रसिद्ध रचना मृच्छकटिकम किसके द्वारा रचित है? तो ये मृच्छकटिकम शूद्रक की रचना है। अन्य की देख लें तो कलहण की राजत रंजनी है, कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम, ऋतु संहारम और विक्रमोर्वशीयम महत्वपूर्ण रचना है। भारवी की रचना किरातार्जुनीयम फेमस रचना है। अगला देखें, कुम्हार के चाक का आविष्कार निम्नलिखित में से किस काल में हुआ? तो कुम्हार के चाक का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ, ऑप्शन सी। आयुर्वेद की सबसे आयुर्वेद की सबसे पहला दर्ज संहिता कौन सी है? तो यह है चरक संहिता। और चरक संहिता के संकलनकर्ता महर्षि चरक थे और महर्षि चरक कुषाण शासक कनिष्क के दरबार में चिकित्सक थे। सुश्रुत संहिता के बारे में देखें तो इसका संकलन धन्वंतरी द्वारा, ध्यान रखिएगा, सुश्रुत संहिता धन्वंतरी द्वारा उपदिष्ट और उनके शिष्य सुश्रुत द्वारा प्रणीत ग्रंथ है। मीनाक्षी, आगे देखें, मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर का निर्माण पांड्यों ने की थी और पांड्यों में कुलशेखर शासक, जो पांड्य पांड्य शासक थे, वो कुलशेखर ने इसकी रचना की थी। मीनाक्षी के सुंदरेश्वर मंदिर की इस का निर्माण पांड्य शासक कुलशेखर ने किया था। चोलों का देखें तो चोलों ने तंजो चोलों में राजराज प्रथम ने तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर के निर्माण करवाया और राजेंद्र प्रथम ने गंगई कोंड चोलपुरम का मंदिर बनवाया। फिर से सुन लीजिए, गंगई कोंड चोलपुरम का मंदिर राजेंद्र प्रथम ने बनवाया। राष्ट्रकूटों ने एलोरो एलोरा का प्रसिद्ध गुफा में कैलाश मंदिर का निर्माण कराया।
आगे देख लें, निम्नलिखित में से किन राज्यों में नागार्जुन गुहालेख पाए गए हैं? तो इसका आंसर होगा बिहार। तो ध्यान रखिएगा, नागार्जुन गुहालेख बिहार के जहानाबाद में पाया गया है और नागार्जुन पहाड़ियों में यह उत्कीर्ण है। और साथ ही अशोक के पुत्र दशरथ ने इसको बनवाया था। इसकी खासियत यह है कि यह प्राकृतिक भाषा और ब्राह्मी लिपि में है। आगे देखते हैं, तृतीय बौद्ध संगीति। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र। राजा उस समय अशोक थे और 250 ईस्वी में इसका ईसा पूर्व, ध्यान रखिएगा 250 ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व में इसका आयोजन किया गया और शासक अशोक थे और अध्यक्ष मोगलीपुत्र तिस्स थे और इसमें अभिधम्म पिटक का संकलन किया गया था। राजगृह में, राजगृह यहां पे 486 ईस्वी में आयोजित किया गया और इस समय शासक अजात शत्रु थे। राजगृह में ध्यान रख लीजिए, फिर से लिख देता हूं, 486 ईस्वी में, 486 ईसा पूर्व में आयोजित किया गया और शासक उस समय अजात शत्रु थे और महाकश्यप अध्यक्ष थे। सुत्त पिटक और विनय पिटक का संकलन किया गया इस टाइम। अगला है वैशाली में, तो वैशाली में 386 में, 386 ईसा पूर्व में इसका आयोजन हुआ। कालाशोक शासक थे, सबा कामी इसके अध्यक्ष थे और यहां पे विभाजन हुआ थेरवाद और महासांघिक में। तो बौद्ध धर्म का विभाजन थेरवाद और महासांघिक में इसी सम्मेलन के दौरान हुआ। चौथा है कुंडल वन, ये इसमें बहत्तर ईसा पूर्व में, सॉरी बहत्तर ईस्वी में, बहत्तर ईस्वी में कुंडलवन में इसका आयोजन किया गया। इस समय शासक कनिष्क थे, अध्यक्ष वसुमित्र और अश्वघोष थे। और इसमें इस समिति में या संगीति में महायान और हीनयान में इसका विभाजन हो गया। बौद्धयान पुनः महायान और हीनयान में विभाजित हुआ इसी समिति में। निम्नलिखित में से किसके, किसने भारतीय उपमहाद्वीप पर सबसे पहले आक्रमण किया? ये यूनानी थे, यूनानियों ने सबसे पहले आक्रमण किया और इनमें सबसे शक्तिशाली जो था वो सिकंदर था और ये पश्चिम भारत पे इन्होंने सफलता प्राप्त की थी। अष्टाध्यायी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है?
तो इसका आंसर हो जाएगा पाणिनि। पाणिनि ने अष्टाध्यायी की रचना की है। भारवी ने किरातार्जुनियम की रचना की है। कलहण ने राजतरंजनी की रचना की है। कैवल्य पद निम्नलिखित में से किस धर्म या संप्रदाय से संबंधित है? तो कैवल्य जैन धर्म से संबंधित है, ऑप्शन सी। और बौद्ध धर्म में इसी को निर्वाण कहते हैं और भागवत धर्म में इसी को मोक्ष कहते हैं। हड़प्पा कालीन स्थल मोहनजोदड़ो किस नदी के निकट है? तो ये सिंधु नदी के, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के निकट है। रावी नदी के तट पर हड़प्पा स्थित है। दास्क नदी के तट पर सुतका गेंडोर है। और ध्यान रखिएगा सिंधु नदी के तट पर तीन है, एक मोहनजोदड़ो, एक चन्हूदड़ो और एक कोटदीजी, तीन है सिंधु पे। चलिए आगे देखते हैं। भीमबेटका शिला शैलाश्रय भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, मध्य प्रदेश। भीमबेटका शिलाश्रय की खोज वीएस वागड़कर, वीएस वागड़कर ने की थी और इसमें 400 से अधिक चित्रित गुफाएं विद्यमान हैं। किस शिलालेख ने पहली बार अशोक का नाम, किस शिलालेख ने पहली बार अशोक का नाम उल्लेख किया था? तो ध्यान रखिएगा इसमें कुल चार शिलालेख हैं। यहां पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मास्की शिलालेख। लेकिन कुल चार ऐसे शिलालेख हैं जहां पे अशोक का नाम अशोक मिलता है। एक मास्की है, दूसरा गुर्जरा है, तीसरा नैतुर है, चौथा उडेगोलम। अगला देखें, अग्नि के सर्वप्रथम उपयोग के प्रमाण किस काल में प्राप्त हुए हैं? तो ये नौ पाषाण काल में प्राप्त हुए हैं। अगला देखें, जैन धर्म में यह माना जाता है कि जगत सार्वभौमिक द्वारा सृजित और चलायमान है। तो ये चेतना, ध्यान रखिएगा, सॉरी यहां नियम है, तो इसको मिला के अगर पढ़ते हैं तो जैन धर्म में यह माना जाता है कि जगत सार्वभौमिक नियम द्वारा सृजित और चलायमान है। अगला है, भारत में शतरंज खेल की उत्पत्ति किस काल में हुई थी? तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गुप्त काल के दौरान। और शुरू में इसे अष्टपद कहा जाता था और गुप्त काल में शतरंज को चतुरंग कहते थे। सिकंदर ने भारत, अगला है, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया तो इसने बी 326 ईसा पूर्व के मध्य किया।
आगे देखें, अच्छा इसको ध्यान रखिएगा कि ये जो 326 ईसा पूर्व में इसने किया था, सबसे पहले तो ये देखिए कि सिकंदर को अलेक्जेंडर तृतीय कहते हैं, ध्यान रखिएगा, सिकंदर को अलेक्जेंडर तृतीय भी कहते हैं। और हाइडी स्पीज का युद्ध इसका फेमस है, प्रसिद्ध है। हाइडी स्पीज का युद्ध पोरस और सिकंदर के मध्य हुआ, जिसमें सिकंदर जीता और पोरस की हार हुई। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान ह्वेनसांग भारत आया था? तो ये हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। अशोक के समय डायोनीसियस आया था। स्कंदगुप्त हूणों को परास्त किया था और पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की हत्या करके शुंग वंश की स्थापना की थी। ह्वेनसांग ने एक रचना लिखी जिसका नाम है सियुकी, और सियुकी यात्रा वृत्तांत है। ह्वेनसांग ने नालंदा में दो वर्षों तक शिक्षा प्राप्त की थी। चलिए आगे देखते हैं। तीन सिर वाली महेश मूर्ति की विशाल प्रतिमा किस स्थान पर अवस्थित है? तो इसका आंसर एलिफेंटा हो जाएगा। अब देखें अगर हम, तो एलिफेंटा का निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया और ये शिव को समर्पित है। एलोरा देखें तो एलोरा का निर्माण इसको भी राष्ट्रकूटों ने बनवाया और ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। अजंता को देखें तो अजंता बौद्ध धर्म से संबंधित है और यहां बौद्ध धर्म से संबंधित उत्कृष्ट चित्रण प्राप्त होते हैं। कार्ले देखें तो कार्ले महाराष्ट्र में है और बौद्ध धर्म से संबंधित एक गुफा है। और ध्यान रखिएगा, एजेंटा, एलिफेंटा और एलोरा ये दोनों यूनेस्को की विश्व धरोहर में सम्मिलित हैं। मौर्य साम्राज्य के प्रांत अवंती पथ की राजधानी का नाम क्या था? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, उज्जैन। ध्यान रखिएगा, मौर्य साम्राज्य चार महत्वपूर्ण प्रांतों में बटा हुआ था। जो उत्तर का क्षेत्र था उसे उत्तरापथ और इसकी राजधानी तक्षशिला थी। तो ये तक्षशिला उत्तर का क्षेत्र था। दक्षिण का क्षेत्र जिसको हम दक्षिणापथ कहते हैं, इसकी राजधानी सुवर्णगिरी थी। तो ये साउथ का है, नॉर्थ का तक्षशिला, साउथ का दक्षिणापथ का सुवर्णगिरी।
पश्चिमी तट को अवंती पथ कहते थे और इसकी राजधानी उज्जैनी या उज्जैन थी। पूर्वी पथ जिसको हम प्राच्य पथ कहते थे, उसकी राजधानी तोसली या कलिंग थी। ध्यान रखिएगा, ईस्टर्न कोस्ट, इसकी राजधानी तोसली और कलिंग थी और इसको हम प्राच्य पथ कहते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर का सही कलानुक्रम है? तो इसका आंसर बी होगा। पहले तटीय मंदिर, फिर लक्ष्मण मंदिर, फिर मोढेरा का सूर्य मंदिर और फिर कामाख्या मंदिर। इसके बारे में देखें तो तटीय मंदिर, जिसका पूरा नाम महाबलीपुरम का तटीय मंदिर है, इसको नरसिंह वर्मन ने बनवाया था 700 ईस्वी के आसपास। 700 ईस्वी के आसपास। खजुराहो का लक्ष्मण मंदिर, तो खजुराहो का लक्ष्मण मंदिर ये नौ सौ चौवन ईस्वी में, नौ सौ चौवन ईस्वी में चंदेल शासक धंग ने बनवाया था। मोढेरा का सूर्य मंदिर, इसको 1026 ईस्वी में सोलंकी राजा भीम प्रथम ने बनवाया था। कामाख्या मंदिर ये असम में स्थित है और सत्रहवीं सदी में इसका निर्माण हुआ है, सत्रहवीं शताब्दी में। आगे देखें, मत विलास प्रहसन के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर होगा महेंद्र वर्मन प्रथम। और इनकी दो रचनाएँ महत्वपूर्ण हैं, एक तो महत्व विलास प्रहसन और दूसरी भोग वदजुक्का। भोग वदजुक्का ये महेंद्र वर्मन प्रथम की रचनाएँ हैं। तो मत विलास प्रहसन महेंद्र वर्मन की प्रथम रचना है और दूसरी रचना भोग वदजुका है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को तमिल साहित्य का जनक कहते हैं? तो ये ऋषि अगस्त को कहते हैं। तिरुक्कुरल तिरुवल्लूर की रचना है, तो तिरुवल्लूर ने तिरुक्कुरल की रचना की और ये तमिल ग्रंथ है। इलंगो अडिगल, इलंगो अडिगल ने शिल्पाधिकारम की रचना की। कंबन, कंबन ये अलवार संत थे और इन्होंने कंब रामायण की रचना की है। आगे देखेंगे, भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है? तो इसका आंसर होगा आलमगीरपुर। तो ध्यान रखिएगा, आलमगीरपुर सबसे पूर्वी स्थल है और यह हिंडन नदी के तट पर है। और सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में, सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खोज की थी। आगे देखें, कालीबंगा कालीबंगा के संबंध में तो उन्नीस सौ इक्यावन में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी और एक सींग वाले देवता तथा जुते हुए खेत का साक्ष्य यहाँ से मिलता है। बनवाली के बारे में देखें तो 1974 ईस्वी में रविंद्र सिंह बिष्ट ने इसकी खोज की और यहाँ से हल की आकृति वाला खिलौना मिला है बनवाली से। धौलावीरा देखें तो धौलावीरा की खोज जेपी जोशी ने, जेपी जोशी ने धौलावीरा की खोज की उन्नीस सौ सड़सठ में। और धौलावीरा में देखें तो उन्नत जल प्रबंधन के साक्ष्य मिले हैं। अगला है, दिल्ली सल्तनत के किस राजवंश ने सबसे कम अवधि तक शासन किया? तो इसका आंसर होगा खिलजी वंश, ऑप्शन डी। अब काल देख लें अगर हम तो तुगलक वंश 1320 से तेरह सौ अट्ठानबे तक था। 1320 से तेरह सौ अट्ठानबे, नाइन्टी एट तक। इस तरह यह चौहत्तर वर्षों तक रहा, सॉरी अठहत्तर वर्षों, सेवेंटी एट ईयर तक रहा। लोधी वंश देखें तो लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक रहा। इस तरह ये चौहत्तर वर्ष तक रहेगा। तो लोधी वंश चौहत्तर वर्ष, तुगलक वंश अठहत्तर वर्ष और गुलाम वंश, इसका पीरियड देखें तो ये 1206 से 1290 तक था। तो कुल मिला के खिलजी वंश ने सबसे कम वर्ष तक शासन किया, केवल 30 वर्षों तक। आगे देखें, प्राचीन ग्रंथ, सॉरी प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में उल्लिखित यवन प्रिया किसको संदर्भित करता है? तो ये काली मिर्च को संदर्भित करता है। दारा शिकोह किस सूफी सिलसिले का अनुयायी था? तो इसका आंसर होगा कादरी सिलसिला, ऑप्शन ए। और कादरी सिलसिले का भारत में अब्दुल कादिर जिलानी था। तो कादिर सिलसिले के प्रवर्तक अब्दुल कादिर जिलानी थे। चिश्ती सिलसिले के भारत में प्रवर्तक मोइनुद्दीन चिश्ती थे। नक्शबंदी सिलसिले के प्रवर्तक ख्वाजा बाकी बिल्लाह थे। सुहरावर्दी सिलसिले के बहाउद्दीन जकारिया थे। तो ध्यान रखिए, कादरी सिलसिला के प्रवर्तक अब्दुल कादिर जिलानी, चिश्ती सिलसिला के मोइनुद्दीन चिश्ती, नक्शबंदी के बाकी बिल्लाह, और पूरा नाम इनका था ख्वाजा बाकी बिल्लाह, सुहरावर्दी के बहाउद्दीन जकारिया। आगे देखेंगे तालीकोटा का युद्ध। तो तालीकोटा का युद्ध किसके किसके बीच में हुआ? तो ये विजयनगर साम्राज्य और सॉरी विजयनगर साम्राज्य और दक्कन सल्तनत के बीच में हुआ था। और इस ये 26 जनवरी 26 जनवरी 1565 को 26 जनवरी 1565 को हुआ था। और इसमें चार मुस्लिम प्रांत और विजयनगर थे। एक तरफ विजयनगर था और एक तरफ चार मुस्लिम प्रांत थे। तो कौन-कौन से थे देख लीजिए, बीजापुर, बीदर, अहमदनगर और गोलकुंडा एक तरफ थे और दूसरी तरफ विजयनगर साम्राज्य था। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की? तो ये हरिहर और बुक्का ने की थी 1336 ईस्वी में। 1336 ईस्वी में हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। आगे देखेंगे, मुगल सम्राट जिन्होंने अपने साम्राज्य में तंबाकू के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाया, तो ये जहांगीर थे। और तंबाकू का प्रयोग भारत में किसने शुरू किया या तंबाकू को भारत में कौन लाया था? तो ये पुर्तगाली थे, पुर्तगाली थे। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भक्ति संत के जन्म का सही कालानुक्रम है? तो इसमें देखेंगे ऑप्शन ए सही होगा, रामानुज, एक मिनट, रामानुज, गुरु नानक, चैतन्य, फिर मीराबाई। गुरु नानक का जन्म 1017 में हुआ था, 1017 ईस्वी में, सॉरी ये रामानुज है, रामानुज का जन्म 1017 ईस्वी में हुआ था। गुरु नानक का जन्म 1469 में हुआ था। चैतन्य का जन्म 1486 में हुआ था और मीराबाई का जन्म 1498 में हुआ था। और ये सभी भक्ति संत हैं। चलिए आगे देखते हैं, गुप्तकालीन साहित्यिक कृति नीतिसार के रचनाकार कौन है? तो नीतिसार के रचनाकार कामंदक हैं, ध्यान रखिएगा कामंदक।
पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? तो ये 14 जनवरी 1761, मतलब ऑप्शन सी। किसके किसके बीच में? तो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य हुआ था। आगे देखें, भारत में तोपों के सर्वप्रथम प्रयोग का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये बाबर को दिया जाता है। किसको? बाबर को। तो तोपों का सर्वप्रथम प्रयोग बाबर ने किया, लेकिन बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग ये विजयनगर साम्राज्य ने किया था। ध्यान रखिएगा, तोपों का सर्वप्रथम प्रयोग बाबर ने किया और बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग विजयनगर ने किया था। और देख लीजिए, बारूद की खोज किसने की थी? तो चाइना ने की थी। आगे देखें, चाइना से मंगोलों ने सीखी थी और मंगोलों से हमारे यहां आई थी। प्रशासनिक प्रणाली मनसबदारी मुगल साम्राज्य में शुरू किसने की थी? तो ये अकबर ने की थी। ध्यान रखिएगा, इससे पहले बाबर और हुमायूं ने शुरू किया था, लेकिन क्रमबद्ध रूप से अकबर ने, मतलब प्रशासनिक और सैन्य व्यवस्था में क्रमबद्ध रूप से, सुबद्ध रूप से अकबर ने ही लागू किया था। इसीलिए मनसबदारी व्यवस्था कभी पूछा जाए किसने शुरू किया, तो अकबर ने ही शुरू किया। हुमायूं ने दीन पनाह नामक एक पुस्तकालय का निर्माण कराया था। शाहजहां को स्थापत्य काल, ध्यान रखिएगा, शाहजहां के काल को स्थापत्य काल का स्वर्ण युग कहा जाता है। आगे देखें, घोड़े की नाल की आकृति के मेहराब का प्रयोग पहली बार हुआ था, किसमें हुआ था? तो ये अलाई दरवाजे में हुआ था, ऑप्शन बी। अलाई दरवाजा का निर्माण अलाउद्दीन ने किया, अलाई दरवाजे का निर्माण अलाउद्दीन ने किया था। और कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था और इल्तुतमिश ने पूर्ण कराया था। और फिरोज शाह तुगलक ने भी इसके निर्माण में भूमिका निभाई थी। पांचवी मंजिल। बलबन का मकबरा, इसके बारे में भी देख लीजिए, ये इंडो इस्लामिक शैली पे निर्मित है। ध्यान रखिएगा, भारत में इंडो इस्लामिक शैली पे निर्मित ये प्रथम स्थल है। और इंडो इस्लामिक को बोले तो भारत प्लस भारतीय प्लस इस्लामिक श्रेणी का मिश्रण, तो या तो इसे आप इंडो इस्लामिक भी कह सकते हैं और इसको आप भारतीय इस्लामी शैली का मिश्रण भी कह सकते हैं। दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछे, या तो ये पूछे या वो पूछे, दोनों में यही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। ताजमहल, इसको तो आप जानते ही हैं, शाहजहां ने बनवाया था।
कौन सा मुगल शासक उसकी कब्र के स्थान से सही सुमेलित नहीं है? हुमायूं टॉम दिल्ली में है, सही है। अकबर का सिकंदरा में है, सही है। बाबर का काबुल में है, ये भी सही है। जहांगीर का ये सुमेलित नहीं है, क्यों? क्योंकि ये आगरा नहीं लाहौर में होगा। जहांगीर का टॉम लाहौर में है, जहांगीर का मकबरा लाहौर में। दिल्ली के किस सुल्तान ने दीवान मुस्तखराज विभाग की स्थापना की थी? तो ये अलाउद्दीन खिलजी है। अलाउद्दीन खिलजी ने दीवान मुस्तखराज विभाग की स्थापना की थी। बलबन ने दीवान अर्ज विभाग, इल्तुतमिश ने इक्ता प्रणाली चलाई और मोहम्मद तुगलक ने दीवान इक्को ही विभाग की स्थापना की थी। आगे देखें, निम्नलिखित व्यक्तित्वों में से किसे कव्वाली का जनक माना जाता है? तो ये अमीर खुसरो हो जाएंगे। अमीर खुसरो, इन्हें कव्वाली का जनक माना जाता है। और निजामुद्दीन का मकबरा दिल्ली में है और इन्होंने चिश्ती सिलसिले का प्रवर्तन किया। मिन्हाज ए सिराज ये तबकात नासरी के लेखक हैं। अबुल फजल ये अकबर के नौरत्नों में से एक हैं और इन्होंने आईने अकबरी की रचना की है। अष्ट प्रधान नामक प्रशासनिक व्यवस्था किसने शुरू की? तो ये शिवाजी ने शुरू की थी। सखी, सखी ग्रंथ, अनुराग सागर और बीजक निम्नलिखित में से किसकी कृतियां हैं? तो ये हैं कबीर की। किसकी है? कबीर की। गुरु नानक ने गुरु ग्रंथ साहब का संकलन किया था और गुरु नानक की रचना गुरु ग्रंथ साहब में कबीर, रैदास और मूलक दास की कविताएं या कृतियां सम्मिलित हैं। और रामानंद कबीर दा, कबीर के गुरु थे। ध्यान रखिएगा, कबीर के गुरु रामानंद थे। और चैतन्य, चैतन्य जो है ये गोसाई संघ की इन्होंने, चैतन्य महाप्रभु ने गोसाई संघ की स्थापना की थी और संकीर्तन प्रथा को इन्होंने जन्म दिया था। ध्यान रखिए, चैतन्य महाप्रभु ने गोसाई संघ की स्थापना की और संकीर्तन प्रथा का जन्म दिया। आगे देखें हम लोग, मध्यकाल के दौरान त्रिपक्षीय संघर्ष के भागीदार नहीं थे, तो ये चोल नहीं थे, बाकी राष्ट्रकूट, पाल और गुर्जर प्रतिहार ये तीनों सम्मिलित थे। आगे देखें, बिहार के, बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था? तो ये ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी रोहिणी में हुआ था। ये वर्तमान में ये झारखंड में है और यहां की बत्तीसवीं रेजिडेंट, बत्तीसवीं रेजिडेंट के मुख्यालय में विद्रोह शुरू हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो देख लेते हैं। पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ सुमेलित है। तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ये भी सही है। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ये भी सही है। चौसा का युद्ध ये पंद्रह सौ अड़तीस नहीं पंद्रह सौ उनतालीस होगा, पंद्रह सौ उनतालीस। चलिए, और ये ध्यान रखिएगा छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस को चौसा का युद्ध हुआ था। आगे देखेंगे, इसी के साथ आपके पचास क्वेश्चन यहां पे कंप्लीट होते हैं और इसके आगे हम लोग अगली वीडियो में करेंगे। यह एक प्रयोगात्मक वीडियो था, अगर ये आपको पसंद आएगा तो इसके बाद आस्था IAS का और दृष्टि का दोनों का सेट आपको निरंतर चलता रहेगा और ये सीरीज मैडम लेके आएंगी आपके लिए। चलिए मिलते हैं फिर।